नमस्कार अब भारत लाइब देख रहे हैं जेडियू में आज पूरे दिन मन्थन चला यू कहें तो ये लंबा मन्थन था सुबह के 11 बजे से साम के 4-5 बजे तक लगतार मन्थन चला जिसके बाद ये तय हो पाया कि जेडियू का अगला अध्यक्ष कौन होगा लेकिन इसके पहले ही खबर आ गई थी शुत्रों के हवाले से कुछ खबरे आई थी जिसमें हमने भी आपको बताया था कि जेडियू के नए अध्यक्ष ललन सिंग बन सकते हैं और ललन सिंग बने भी जेडियू में इस तरीके की बाते सामने आ रही हैं अब जेडियू के बिहार प्रद इस इस्थिती में ललन सिंग को खुश कर दिया गया है राष्टिय अध्यक्ष का पद उन्हें दे दिया गया है लेकिन अब जेडियू में जिस तरीके की बाते निकरकर सामने आ रही थी कि जेडियू में अंतर कलह हो सकता है ऐसी इस्थिती बन सकती है तो हमने आपको इस सर्तों के अधार पर अपने पार्टी में सामिल कराया था और RLSP का विले कराया था लेकिन कहीने कहीं संसद्य बोट के अध्यक्ष तो उपेंद कुश वाया है लेकिन खुस नहीं है ऐसा लग रहा था कि उन्हें अध्यक्ष का पद मिलेगा लेकिन एन मौके पर नितीश जाने भी इसलिए जाते हैं वो अचानक से कोई फैसला ले लेते हैं और उस फैसले से सभी को आश्चर चकित कर देते हैं अब जेडियू में राष्टिया देक्ष को लेकर जो पेच फसा था वो निकल चुका है लेकिन फिर से जेडियू में कई नेताओं की नराजगी सामन हैं नहीं बता रहें थे अब ट्वीट के माद्यम से उन्होंने कुछ बाते रहा किhst हैं आपको पता दे कि उपेंद्ट कुस्वाह को ये आशा था कि वो जेडियू के नए अध्यक्स बने का मौका मिलेगा अब जब नहीं बने हैं तो उनका दर्द छलक रहा है सीदे तॉर पर पयुका हैं तो उन्होंने ट्वीट करके और फेस्बुक के माध्यम से अपने दर्द को बया किया है। तेज हो चली थी कि उपेंद कुश्वाहा के गुट मेंर पयुक का चल रहा है। तुरव की बाते सामने आई हैं लेकिन आने वाले दिनों में देखना होगा कि उपेंद कुषवाहा का क्या कुछ निर्नाय होता है क्या उपेंद कुषवाहा इस फैसले से खुष है अब जब वो मीडिया के सामने मुखापित होंगे तो उनसे यह सवाल किया जाना लाजमी है बने रही है भारत लाइप के सांथ बहुत बहुत धन्यवाद अगर इग वीडियो पसंद आई और रुवा बिहार के राजनी और बिहारियत से सरोकार रखे नी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ले अगर रुवा पत्रकाईटा के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहता ने तो जॉइन बटन दबा दी पेटियम नमबर नोटकली 93868167000 धन्यबाद